नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और कोविंट बॉक्स में जया सिकरिस्ट ना लिखे तो चलिए वीडियो सुरु करते हैं मूर्ति पूजा करना सही है या गलत है पाप है या पुन्य है सदियो से इस बेसर पर बहस चली आ रही है हिंदू धर्मे में भगवान को मानने वाले लगबग सभी लोग मूर्ति की पूजा करते हैं वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग मूर्ति की पूजा में विश्वास नह करने वाला वेक्ति मुर्ख होता है इस प्रस्ण का उत्तर हम स्वामी विवेकानन जी के एक कहानी एवं भगवत गीता के एक स्लोग के माध्यम से समझेंगे दोस्तों अगर आप सच्मी भगवान सिक्रिष्ण के भक्ते हैं तो वीडियो को एक लाइक कर दिजिए एवं मुर्थी की पूजा क्यों करते हैं यह तो महज एक मिट्टी एवं धातु की बनी हुई मुर्थी है फिर राजा कहता है मेरे हिसाफ्त तो मुर्थी पूजा करना मुर्खता की पात्र है इस पर स्वामी विवेकानन जी कहते हैं राजा आपके पीछे दिवार पर लगी तस् राजा गुस्से में कहते हैं आप यह कैसी बाते कर रही हैं मैं अपने पिताजी की तस्वीर पर कैसे थूख सकता हूं फिर विवेकानन जी कहते हैं वैसे हम भी एक पत्थर मिटी एवं धातु की मुर्थी को भगवान का स्वरूप माते हैं हमारे लिए मुर्थी सामने हो तो मन एकागर करने में आसानी होता है और फिर भगवान तो कन कन में होते हैं इस बिस необход गीता में भी एक स्लोक पाया जाता है भगवत गीता के साफ्य अध्याय के एक स्विस लोक्मे से किस्टन जी कहते हैं जो भक्त जिसमी मुर्ति की पूजा सरदा पुरवग करता है मैं उस भक्त की सरदा उसी देउता में ग्रहन के लेता हूं इससे यह सिद्ध होता है कि मुर्ति पूजा व्यर्थ नहीं है हम हिंदू हैं हम भगवान की पूजा करते हैं हम मुर्ति की भी पूजा करते हैं और हमेशा करते रहेंगे आसा करता हूँ कि यह आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो चितर वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स न जिया से कितना लिखें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तों